अस्सलाम अलेकूं, जुलेखा के दुमिया में स्वागत है आपने दोस्तों, देखे मैं अपना बागीचा को ठीक ठाक कर रही हूँ, सफाय सुत्राई, देखे मैं बास को बान रही हूँ रस्ती से, इसमें बूती से बान दूगी, तो मैं पोई के साथ हूँ, पोई के साथ पे ऊपर चरेगी, और अच्छी तरह से फलेगा। इसना पत्ता बास में चरेगी, अच्छा से फल होगी उसमें। गुलाब का पेर में भी मैं कटिं कर रही हूँ हूँ, हमारे पास तीन गंपला में गुलाब का पेर है, तो मैं थोड़ा कटिं कर दे रही हूँ, और यह सामने में नेंबु का पेर है, यह सबको मैं गुडाई कर रही हूँ, गुलाब के पेर है, यह चोटा गमला में गुलाब का पेर है, यह बेगन बुलिया का पेर है, इसको भी मैं कटीन करूँगी, इसको भी कार दे रही हूँ, देखी इसको कटीन करके, मैं इसको फिर दूसरे जगा रोब दूँगी, और इसको कटीन करने से यह अच्छा घना होगी, इसको भी गुराई उडाई करके, इसमें भी मैं खाद डालूँगी, अभी सबको कटीन कर दे रही हूँ, कटीन लगा दूँगी, सबको गुराई कर रही हूँ, देखें इसका गुराई कर रही हूँ, पूरा छच्छ में हम सारा गमला में गुराई उडाई की हूँ, सबको सफाय सुसराय की हूँ और सबको सही जगा पे रखी हूँ तो देखने में अच्छा भी लगता है साप सुसरा रने से ये देखिए ये देखिए डरेगन फुरूट का पेड है बड़ी हो गई है दीवार में भी चिपक गई है कि ये कद्दू इससे पहले वाली हम ये मे काठी इसमें पपीता के पेर में पपीता नहीं हो रही है फूल होती है जड़ जाती है इसलिए मैं इसमें काठी ठोकी पित्तर नाप के इसमें ठोकना है अब इसका क्या रिजल्ट आता है तो मैं देखाऊंगी आप लोगों को इतना मोटा जड़ हो गई है, मगर इसमें अभी तक पपीता नहीं हो रही है, इसलिए मैं इसमें काथी ठोड़ी हूँ देखिए ये हमारा बागीचा का सफाई हो गई है, इसमें दो घंटा मुझे लगी है, सर मिलके हम लोग साफ की हूँ साफ करने के बाद बहुत अच्छा लगने लगा है देखिए, जो कद्दू में जो रोपी थी, तो वो तो सुख गई, एक भी कद्दू नहीं हुई, तो उसको मैं हटा दी हूँ अब उस जगह पे दूसरा चीज मैं रोपूंगी, तो आप लोगों को देखाऊंगी इसमें गई देखिए, हमारा बगीचा कितना हरा भरा लग रही है और बहुत गार्डिंग करने में बहुत महिनत लगती है और आप लोग देखिए, आप लोग को क्या समझ में आता है, आप लोग सेयर कीजिए कॉमेंट करके बताईए सब्क्राइब कीजिए और कोई कमी बेशी लगती है तो बताईए कॉमेंट करके कॉमेंट करके बताईए देखिए अमरूत का पेर है, मेरा का है, अब बहुत सारा पेर से मैं रोपी हूँ, और सब्क्राइब कीजिए, कॉमेंट करके बताईए, अल्ला हाफीज